दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मोबाइल में screen recording kaise करते हैं आवाज़ के साथ में। इसके लिए आपको कोई भी ऐप डाउनलोड नहीं करना है, आपको आना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। इसके बाद यहाँ पर ऊपर में आपको सर्च करना है screen recorder या screen recording. इस तरह से यहाँ पर आपको सर्च करना है। जैसे कि मैं सर्च करता हूँ screen recording. जैसे आप सर्च करेंगे screen recording तो आपको सेटिंग मिल जाएगी, इसे आपको ओपन करना है। अब screen recording करने से पहले आपको पहले कुछ सेटिंग्स कर लेना है। अब यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी रिकॉर्ड सिस्टम साउंड। अगर आप इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो दोस्तों इससे क्या होगा, आप मोबाइल में अगर गेम खेल रहे हैं और screen recording कर रहे हैं तो गेम के अंदर जो आवाज़ है वो आवाज़ रिकॉर्ड हो जाएगी गेम के साथ में, लेकिन जो आप बोल रहे हैं वो आवाज़ रिकॉर्ड नहीं होगी। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग मिलती है रिकॉर्ड माइक्रोफोन साउंड। अगर आप ये सेटिंग को ऑन करेंगे, इसके बाद आप screen recording करेंगे तो आप जो बोलेंगे वो आवाज़ रिकॉर्ड होगी, लेकिन जो सिस्टम साउंड है वो रिकॉर्ड नहीं होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी डेफिनेशन, इस पर क्लिक करके आप वीडियो की क्वालिटी को सेट कर सकते हैं, हाई, मीडियम, लो, और यहाँ पर आपको कस्टम का भी ऑप्शन मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर आप फ्रेम रेट सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको एक और यूजफुल सेटिंग मिलती है रिकॉर्ड फ्रंट कैमरा वीडियो। अगर आप इस सेटिंग को ऑन करते हैं, इसके बाद आप screen recording करेंगे तो फ्रंट कैमरे से आपका फेस भी रिकॉर्ड होगा, यानी कि डबल वीडियो रिकॉर्ड होगा, आपकी screen recording भी होगी और आपका वीडियो भी रिकॉर्ड होता रहेगा साइड में। अगर आप ऐसा नहीं चाहते तो आपको इसे बंद कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग मिलती है शो स्क्रीन टचेस। इसे ऑन करने से क्या होगा, जब screen recording ऑन रहेगी और आप स्क्रीन पर कहीं पर भी टच करेंगे तो वो शो होगा। आखिरी वाली सेटिंग आपको डिफॉल्ट रहने देना है। ये सारी सेटिंग करने के बाद आपको सेटिंग को बंद करना है, नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको screen recording का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको इस तरह से स्लाइड करना है तो आपको यहाँ पर screen recording का ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर आपको एक बार टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक रेड बटन मिलेगा, आपको रेड बटन पर क्लिक करना है तो screen recording ऑन हो जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं टाइमर यहाँ पर ऑन हो गया है। अब यहाँ पर दोस्तों जो ये टाइमर दिखाई दे रहा है ये screen recording में दिखाई नहीं देगा, सिर्फ आपको दिखाई देगा। ठीक है, यहाँ से आप screen recording इस तरह से कर सकते हैं। अगर आप इसे पाउज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको टैप करना है, आप इस तरह से इसे पाउज कर सकते हैं। इसके बाद दोबारा से आप प्ले करना चाहते हैं तो दोबारा से प्ले कर सकते हैं। यहाँ से दोस्तों आप साउंड चेंज कर सकते हैं, माइक्रोफोन और सिस्टम साउंड ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर अगर आपने रिकॉर्डिंग कर ली है तो आपको यहाँ पर राइट के निशान पर क्लिक करना है तो आपकी screen recording गैलरी में सेव हो जाएगी, जिसे आप प्ले करके सुन सकते हैं। तो यहाँ पर मैं प्ले करता हूँ, आवाज़ भी है इसके अंदर, यहाँ पर आप देख लीजिए।
अब यहाँ पर दोस्तों जो ये टाइमर दिखाई दे रहा है ये screen recording में दिखाई नहीं देगा, सिर्फ आपको दिखाई देगा। ठीक है, यहाँ।
इस तरह से दोस्तों आप किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में screen recording कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर देना।